नमस्कार दोस्तों, मैं Navdeep Singh Virk Virk Ayrshire farm Shergarh से आप सभी का हमारी इस नई वीडियो में वेलकम करता हूं। आज हम आपको जो बुल दिखा रहे हैं, ये हमारे फार्म का जो हमने दूसरा बुल सेकंड जनरेशन, जो हमारे पास पहली जनरेशन थी वो सारी फ्रांस वाला सीमन की चल रही थी, जो हमने सिक्किम में बुल सेल किया था। अब ये हमारा दूसरा बुल जो कि अभी जनवरी में टू ईयर का हो जाएगा, मिल्की टीथ है ये। और इसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूँ कि मात्र दो साल का भी हुआ नहीं है और साढ़े चार सौ से लेके पौने पाँच सौ के जी के आसपास इसका बी सी एस है। और जो इसकी डैम है हमारे फार्म की फोर्टी टू नंबर जो गाय है, जिसका कि तरतालीस लीटर ऑन रिकॉर्ड यूट्यूब पे हमारे चैनल पर लाइव मिल्किंग है। आयरशायर ब्रीड की सबसे टॉप की मिल्किंग वाली जो गाय है इंडिया में हम वो हमारे पास है, जिसका ये बच्चा है। अगर उसकी थ्री टाइम मिल्किंग कर देते तो हो सकता है कि वो गाय पचास लीटर के आसपास भी चली जाती, लेकिन हमने टू टाइम मिल्किंग पर ही उसका जो है तरतालीस तरतालीस से पैंतालीस लीटर तक दूध जो है लिया था। उसके बावजूद हमने गाय को परेशान नहीं किया, जो नॉर्मल डाइट पे उसने हमको दूध दिया, हमने वही जो है एक्सेप्ट किया। अदरवाइज कोई कंपटीशन होता है तो उसमें पशु की डिफरेंट तैयारी करके उसको एक्स्ट्रा डाइट दे के जो है दूध और पाँच सात लीटर का फ़र्क पड़ जाता है। लेकिन हमारे पास इतना टाइम नहीं है अपने एनिमल्स को मेलों में लेके जाने के लिए। हाँ, अगर आने वाले दिनों में या दो चार सालों में इस ब्रीड का कोई डिफरेंट शो लगता है तो हम अपने एनिमल ज़रूर लेके जाएंगे। आपको उतनी देर हम आपको जितनी भी डिटेल इस ब्रीड की है हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए हम प्रोवाइड करवाते रहेंगे। देखिए जी, वर्ल्ड वाइड शायर के दबे रेड का ये बच्चा हमने तैयार किया है, जिसकी पिछली दबे रेड की पिछली फिफ्थ जनरेशन है जो रेड एंड वाइट में है। जैसे उसका शायर आगे कैनमोर है, इनकी डैम भी आगे रेड एंड वाइट में है। देखो, उस red and C red and white semen को हम हमने यूज करना है एआई के लिए, जिसकी कम से कम चार पांच जनरेशन पीछे बैकवर्ड जो है रेड एंड वाइट में हो, उसकी डैम और उसकी जो माँ दादी जो है परदादी जिसको हम बोल सकते हैं वो सारी है जो रेड एंड वाइट कलर में हो। अगर ऐसे ही किसी ब्लैक एंड वाइट ने लाल बच्चा दे दिया तो उसने हमने सीमन यूज कर लिया तो उसके जो बच्चे हैं पूरे रेड एंड वाइट कभी नहीं आ सकते, उसके बच्चों की गारंटी नहीं हो सकती भी कैसे कलर के आएंगे। लेकिन हमारे जितने भी बुल हैं, जैसे वो बुल हमने तीन साल रखा, अभी ये बुल अभी सर्विस इसने स्टार्ट कर दी है।
अभी इसकी तीन चार गायें तो हमारे फार्म पे डिलीवरी होने ही वाली हैं, जो मीटिंग इसने पहले की थी। नेचुरल सर्विस ये जल्दी देने लग जाते हैं। सीमन अब इसके वेप्सन नाम से मार्केट में आ रहे हैं। इसका नाम हमने वेप्सन रखा हुआ है। ये देख लीजिए, अभी टू टीथ हो, अपना मिल्क टीथ है, चार फीट के आसपास दीवार है और दीवार से ऊपर इसका हाइट है। अगर आयशर ब्रीड की प्योरिटी में बात करें तो भाई साहब साढ़े चार फीट के आसपास जो है प्रॉपर हाइट और साढ़े छः क्विंटल के आसपास जो है इस ब्रीड का बीसीएस रहता है। जैसे कि हमने पहले भी आपको दिखाया था कि बच्चों की और गायों की ब्लू आइस होती है और शायर वाइज ये दबे रेड का बच्चा है। और हमारी बेस्ट बात यह है कि हमारे फार्म की सबसे टॉप गाय का ये बच्चा है। तो उसी बिहेव पे हमने इसको ब्रीडिंग के लिए सिलेक्ट किया था। जो हमारा फ्रांस वाला बुल था, जो उसकी जो बच्चियां हमारे पास दूध पे चल रही हैं अच्छी, उनसे भी ये टॉप क्वालिटी का हमने बुल आगे तैयार किया है ताकि हमारे फार्म की यील्ड अप हो सके और जो है फर्स्ट लैक्टेशन में बच्चियां 35 से 40 लीटर दूध देने की जो क्षमता रख सकें। रिजल्ट हमारे बहुत अच्छे आ रहे हैं। आप बुल की आप फेस क्वालिटी देख लीजिए, कान देख सकते हैं और कद काठ देख सकते हैं। जैसे ही ये अडल्ट होगा, चार दांत में जाएगा, तब इसकी जो है ग्रोथ और हाइट और डेवलप होगी। वर्ल्ड वाइड शायर का नाम तो आप सभी ने सुना है। अगर आपको इनकी कोई भी डिटेल चाहिए तो हम प्रोवाइड करवाएंगे। सीमन हमारे ऑल ओवर इंडिया में मिल रहे हैं, आप हमसे कांटेक्ट कीजिए, हमारे सप्लायरों के साथ कांटेक्ट कीजिए। मार्केट में सीमनों के भाव दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। सेक्स सीमन का रेट काफ़ी ऊंचा हो गया है, लेकिन Virk Ayrshire फार्म अभी भी वही सेम रेट पे सीमन बेच रहा है जो पहले रेट पे शुरू किया था। टू हंड्रेड रुपीज़ का जो हमारा Virk Ayrshire ब्रीड का सीमन है जो मार्केट में सेल हो रहा है। ओरिजिनल सप्लायरों के पास से ही आप बाय कीजिए, अदरवाइज डुप्लीकेसी की हमारी कोई गारंटी नहीं रहेगी। आप रेड एंड वाइट कलर की गाय पे, जर्सी गाय पे और वाइट कलर की जो होलिस्टन है उस गाय पे आप चेक आप यूज करके देखिए, आपको अच्छी क्वालिटी मिलेगी। ब्लैक एंड वाइट कलर की एच एफ गाय के ऊपर भी बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं, लेकिन उसमें कई बार ऐसा है कि बच्चे जो है उसके ऊपर गाय के ऊपर भी चले जाता है तो कई बार थोड़ा सा कलर में डिफरेंस आता है। आप इसके शायर की डिटेल सारी इंटरनेट के माध्यम से, आजकल यू आप इंटरनेट के माध्यम से वर्ल्ड वाइड शायर की वेबसाइट से आप निकाल सकते हैं। आने वाले टाइम में हमारे पास एक बुल हम और तैयार कर रहे हैं। जैसे ये हमने काफ़ी रिक्वेस्ट की थी डॉक्टर अनिल बैरी जी को, उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट को मंजूर करते हुए आज से दो साल, दो साल का तो ये हो चुका है, एक साल और तीन साल पहले हमको रेड एंड वाइट के उन्होंने जून जुलाई में जो है सीमन इंपोर्ट करवा के दिए थे। अदरवाइज काफ़ी डोजें आई थी और भी फार्मरों ने ये यूज की होगी। जिन जिन के पास इन सीमनों की डिटेल की गायें हैं या बुल हैं, आप उनको संभाल के रखो, ये बहुत अच्छी ब्रीड है। हो सकता है कि आने वाले दो तीन सालों में इसका सीमन फिर कभी आए। ऐसे ही होता है कि दो तीन साल में सीमन एक बार आता है, बाद में नहीं आता है। अगर बाहर से सीमन आता है तो ठीक है, नहीं तो हमारे पास जैसे दे दबे रेड का बुल है और एक हमारे पास इसमें जो और कैटेगरी आई थी बेस रेड, उसका भी बुल हमारे पास रेडी हो रहा है। तो उससे ऐसा है कि आयरशर ब्रीड का जो है टाइम जो वेस्ट नहीं जाएगा, जो लोग आयरशर ब्रीड तैयार कर रहे हैं, क्योंकि उनको प्रॉपर टू ब्लड लाइन के सीमन मिलते रहेंगे। और इन ब्रीडिंग के मैटर में कई मेरे को कमेंट आ रहे हैं। मैं सभी भाइयों को ये निवेदन करना चाहूँगा कि हमारे पास पहले बुल सिक्किम वाला था, जिसको हमने तीन साल फार्म पे यूज किया, उसके बाद सेल किया, उसके सीमन मार्केट में गए। उसके बाद अभी ढाई साल बाद हमारा दूसरा बुल रेडी हो रहा है, ये ये वाला। उसकी जो बच्चियाँ आई थी उसको इस बुल के सीमन आगे लगेंगे। इसकी जो बच्चियाँ आएंगी इसको हम जो तीसरा बुल तैयार कर रहे हैं बेस रेड का, उसके आगे जो है सीमन लगेंगे। इसलिए पाँच चार साल तक अभी इन ब्रीडिंग का कोई मैटर नहीं है, क्योंकि जो लोग सीमन अभी यूज कर रहे हैं, मैं उनसे दस साल पहले का इस ब्रीड पे काम कर रहा हूँ। अगर इन ब्रीडिंग की कोई चक्कर आएगी तो मेरे फार्म पे समस्या पहले आएगी। हम ये दावा ठोक के कहते हैं कि कहीं पर भी डीएनए हो जाए, हमारे बुलों का, हमारी गायों का इन ब्रीडिंग का कोई चक्कर नहीं है। हम भी एक प्रोग्रेसिव डेयरी फार्मर हैं जो हम आगे का अपने पशुओं को डेवलप कर रहे हैं। हमने आगे इस ब्रीड पे अभी कार्य करने का जो एजेंडा उठाया है, हम उसमें पूरे खरे उतरेंगे। आप निश्चिंत होकर हमारी ब्रीड पर भरोसा कर सकते हैं। कुछ दिनों में हमारी दो गायें काफ़ी होंगी, उसकी लाइव मिल्किंग भी आपको हमारे यूट्यूब के चैनल पर मिलेंगी। बुल की ये डिटेल देने के लिए और बुल की सीमन के लिए रिक्वायरमेंट के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। देख लीजिए बुल की क्वालिटी, जैसे ही ये अडल्ट होगा इसकी शान शौकत और जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो इतना मजबूत होगा। और वर्ल्ड वाइड की वेबसाइट में आपको पूरा पता लगेगा कि जो इसकी डैम का है मिल्क है, वो दबे रेड की जो डैम का मिल्क यील्ड है पूरे ईयर की वो 12,800 के आसपास है। जो दबे रेड की डॉटर की मिल्क एवरेज है वो 12,500 लीटर के आसपास है पर ईयर की। और इसके जो फैट एस एन एफ है वो बयालीस से पैंतालीस आ रही है, जैसे मैंने पहले ही बोला था। और मस्टाइटिस लेस है, बिल्कुल इजी काविंग है, वो भी आप सारा उन्होंने मेंशन किया हुआ है, आप चेक कर सकते हैं W W S world wide shire की वेबसाइट पर। और ओरिजिनल सीमन पे काम कीजिए। आगे ये सारा सीमन जितना भी था कम से कम छः सात मंथ हो चुके हैं, वर्ल्ड वाइड शायर के पास आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है। अभी तक कोई नया सीमन आया नहीं है। हमने बात की है, जैसे ही कोई नए बुलों के सीमन आएंगे तो हम उनको फिर रिक्वेस्ट करेंगे कि कम से कम एक या दो बुलों के सीमन हमको रेड एंड वाइट में इंपोर्ट करके दीजिए। Thank you जी सारे हमारे दोस्त मित्रों का जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके अपनी जो है बातचीत हमको बता सकते हैं। Thanks.